Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूं। तो देखिए, आपके आगामी उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के रिगार्डिंग Study with Aim पर आप सभी को एक न्यू क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। ये न्यू क्लास काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूनिक है और इस क्लास में आपको 50 क्वेश्चन का एक सेट दिया जा रहा है जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और देखिए, ये सेट आप सभी के उत्तराखंड पुलिस के एग्ज़ाम के साथ साथ अदर उत्तराखंड एग्ज़ाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आप सभी लोग इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। और साथ ही साथ देखिए, अभी तक आप सभी को तीन सेट यानी कि आज ये तीसरा सेट है तो ये प्रोवाइड करा दिए गए हैं। जिन लोगों ने अभी तक पुराने सेट नहीं देखे हैं, दो सेट अभी तक के नहीं देखे हैं, तो Study with Aim पर प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप वहां पे विजिट करके सारे सेट को एक साथ देख सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट और यूनिक ये सेट रहने वाले हैं आपके आगामी एग्ज़ाम के लिए। तो चलिए आज के सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी Study with Aim के नाम से बना हुआ है और रात को आठ बजे टेलीग्राम चैनल पर क्विज़ का भी आयोजन किया जा रहा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं, तो आप क्विज़ ज्वाइन कर सकते हैं टेलीग्राम ग्रुप पर। तो चलिए आज की इस सीरीज़ को हम स्टार्ट करते हैं। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन देखें, मगही किस भाषा की बोली है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, मगही किस भाषा की? बिहारी भाषा की बोली है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है। तो देखिए, पश्चिमी हिंदी की दो बोलियों का सही युग्म है खड़ी बोली बोली और बुंदेली, यानी कि ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नांकित में से बताइए कि नवीन विकसित ध्वनियाँ कौन सी हैं। तो देखिए, इनमें से जो भी आपको ऑप्शन दिए हैं इनमें से नवीन विकसित ध्वनियाँ हैं आपकी कौन सी? ख और ग, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, कृष्ण भक्ति में ऐसा बहुत कुछ है जो नित्य और निमित्तिक सांप्रदायिक कामों से संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नैमित्तिक, ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की संधि हुई है? तो देखिए, व्यर्थ शब्द में किन वर्णों की, एक तो छोटी ई, दूसरा अ, तो इन वर्णों की संधि हुई है। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, कौन सा उपसर्ग आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ जुल्म हो जाता है? तो देखिए कौन सा ये उपसर्ग है, ये उपसर्ग है आपका कौन सा, यहाँ पे करेक्ट आंसर है आपका अति, ये उपसर्ग है अति।
जो कि आचार शब्द से पूर्व लगने पर उसका अर्थ क्या हो जाता है? जुल्म हो जाता है। अगला क्वेश्चन देखें, निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग है। तो देखिए निर्वाह की अगर हम बात करें तो यहाँ पर निर्वाह में प्रयुक्त उपसर्ग कौन सा है? निर, ऑप्शन बी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, योग रूढ़ शब्द कौन सा है? तो देखिए इनमें से योग रूढ़ शब्द है कौन सा? लंबोदर, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, वह घर से बाहर गया, इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो देखिए घर से, वह घर से बाहर गया, तो घर से बाहर गया इसमें है आपका अपादान कारक, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप सभी को सेशन पसंद आ रहा है तो लाइक कर लीजिए और साथ ही साथ आप सभी लोगों को अपना आंसर कमेंट सेक्शन में लगाते रहना है हर क्वेश्चन का। अगला देखिए, निम्न में से कौन सा शब्द व्यक्तिवाचक संज्ञा है? इनमें से व्यक्तिवाचक संज्ञा कौन सा है? यमुना। व्यक्तिवाचक संज्ञा हो जाएगा इसमें यमुना, ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, रेखांकित में विशेषण है। तो देखिए मीरा ने आधा लीटर दूध पी लिया, इसमें रेखांकित है क्या है? लीटर। तो लीटर में कौन सा विशेषण है? यहाँ पे आपका राइट आंसर है परिमाणवाचक विशेषण, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, निम्न शब्द में से एक शब्द पुल्लिंग है चुने। तो कौन सा शब्द इसमें से पुल्लिंग है वो चुनना है। तो देखिए पुल्लिंग शब्द हो जाएगा इनमें से कौन सा? बुढ़ापा, ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। अगला क्वेश्चन देखिएगा, दांत का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए दांत के पर्यायवाची शब्दों की अगर हम बात करें तो दंत होता है, रदन होता है, दशन होता है, लेकिन दाड़िम नहीं होता है। तो ऑप्शन बी यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। दांत का कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है वो ही बताना है आपको। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में जो जोड़ा विपरीतार्थक नहीं है उसे चुना चुने। तो देखिए जो जोड़ा विपरीतार्थक नहीं है उसको चुनना, जो चुनना है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी धर्म अधम। अगला क्वेश्चन देखें, वह स्त्री जिसे पति ने त्याग दिया है उसको क्या कहा जाता है ये बताना है। तो देखिए वह स्त्री जिसे पति ने त्याग दिया हो उसको परित परित्यक्ता कहा जाता है। तो ऑप्शन डी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, निम्नलिखित में से अर्ध विराम चिन्ह है, इनमें से बताना है अर्ध विराम चिन्ह आपका कौन सा हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर है देखिए ये ऑप्शन सी।
अगला क्वेश्चन देखें, वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम न सुना हो? तो देखिए इसमें कौन सा वाक्य है ये बताना है आपको। वह व्यक्ति कौन, वह कौन सा व्यक्ति है जिसने जवाहरलाल नेहरू का नाम न सुना हो? कौन सा ये वाक्य है? संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य या फिर सरल वाक्य? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है मिश्र वाक्य। यहाँ पे आपका राइट आंसर है कौन सा वाक्य है ये? मिश्र वाक्य। अगला क्वेश्चन देखें, पठ पीत मनहु तड़ित रुचि सूची नौमी जनक सुतावर में कौन सा अलंकार है? तो इसमें देखिए आपका कौन सा अलंकार है? उत्प्रेक्षा अलंकार। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। हिंदी भी मेंशन की गई है ताकि आपके हिंदी के क्वेश्चन भी कवर होते चलें इस सीरीज़ के। जिस तरीके का आपका आगामी उत्तराखंड पुलिस का एग्ज़ाम पेपर बन के आएगा तो उसी तरीके का ये सेट बनाया गया है, तो आपको ये देखना है। डेली सुबह दस बजे ये प्रोवाइड कराया जा रहा है Study with Aim के द्वारा। साथ ही साथ other Uttarakhand exam, forest guard का एग्ज़ाम होने वाला है, उसके लिए भी काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाली है ये सीरीज़। अगला देखें, तोड़ती पत्थर कैसी कविता है? तोड़ती पत्थर ये कविता है आपकी कैसी कविता? यथार्थवादी कविता। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, एक डॉक्टर द्वारा दूसरे डॉक्टर को लिखित औपचारिक पत्र में कैसे संबोधन का प्रयोग किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा महोदय या महोदया लिखा जाएगा। तो ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? देखिए ऋग्वैदिक जो आर्य थे इनका मुख्य व्यवसाय था पशुपालन। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम साक्ष्य मिलते हैं। भारत में चांदी की उपलब्धता के प्राचीनतम जो साक्ष्य मिलते हैं वो कहाँ से मिलते हैं? वो मिलते हैं आपके हड़प्पा संस्कृति से। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मगध के किस प्रारंभिक शासक ने राज्यारोहण के लिए अपने पिता की हत्या की एवं इसी कारणवश अपने पुत्र द्वारा ये मारा गया? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर है आपका अजात शत्रु। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगति या सभा आयोजित की गई थी? तो देखिए प्रथम बौद्ध संगति या फिर सभा का जो आयोजन किया गया था वो कहाँ पर किया गया था? चार ऑप्शन है आपके, राजगृह, नालंदा, बोध गया या गया। तो आपको करेक्ट आंसर लगाना है। जिनको आंसर आ रहा है जल्दी से आप अपना राइट आंसर लगाएं। आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आ रहा है तो इसको लाइक कर लीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। और आप सभी लोगों से डेली बोलती हूँ मैं कि शेयर कीजिए, आप सभी लोग, आप सभी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। काफ़ी मेहनत से ये सीरीज़ बनाई जाती है तो आप सभी लोग इतना तो कर सकते हैं कि आप शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये सीरीज़ ताकि पहुँचे और हमें भी अच्छा लगे कि जो हम वर्क कर रहे हैं वो किसी के काम आ रहा है, तो आप सभी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। तो देखिए, निम्न में से किस नगर में प्रथम बौद्ध संगति या सभा आयोजित की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा राजगृह में। ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आप सभी को भी सपोर्ट करना है Study with Aim को, साथ ही साथ आप सभी लोग भी अपना आंसर लगाते रहें। अगला है, अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? अशोक के शिलालेखों को पढ़ने वाला जो प्रथम अंग्रेज था ये था आपका जेम्स प्रिंसेप। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला है आपका गुजरात के वर्तमान में नए मुख्यमंत्री किसे बनाया गया है? तो अक्टूबर 2021 में इन्हें नया मुख्यमंत्री बनाया गया था। किसे? यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा भूपेंद्र पटेल, जो कि वर्तमान में गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री हैं। अगला देखिए, मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह है? तो देखिए मुजरिस जो है ये किस राज्य का, इस क्वेश्चन का राइट आंसर है चेर, चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह है। मुजरिस किस राज्य का प्रमुख बंदरगाह है? तो चेर राज्य का प्रमुख बंदरगाह था क्या? मुजरिस। अगला क्वेश्चन है, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का युग है। तो देखिए नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना का जो युग है वो कुषाण है, मौर्य है, पाल है या गुप्त है, ये बताना है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा गुप्त। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था? तो देखिए ये जो विदेशी यात्री था ये था मेगस्थनीज, जिसने भारत का सबसे पहले दौरा किया। अगला क्वेश्चन है, किसने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किया? तो देखिए मुगल साम्राज्य की जो राजधानी थी वो कहाँ थी? आगरा थी। और आगरा से दिल्ली स्थानांतरित किसने किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा शाहजहां ने। शाहजहां ने मुगल साम्राज्य की राजधानी को आगरा से कहाँ स्थानांतरित किया? दिल्ली किया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर ध्यान में रखें। अगला क्वेश्चन देखें, वह कौन सा निर्णायक युद्ध था जिसमें अंग्रेजों ने डचों को हरा दिया, जिस कारण डचों की भारत में चुनौती खत्म हो गई? तो देखिए ये कौन सा निर्णायक युद्ध था? ये था आपका बेदरा का युद्ध, जो कि सत्रह सौ उनसठ में हुआ था। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, अठारह सौ सत्तावन में भारत में हुए विद्रोह के एक नेता तात्या टोपे का मूल नाम क्या था? तो देखिए अठारह सौ सत्तावन में भारत में हुए विद्रोह में एक नेता थे तात्या टोपे, तो इनका मूल नाम बताना है। तो तात्या टोपे का जो मूल नाम था वो क्या था? रामचंद्र पांडुरंग। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, भारतीय इतिहास में वर्ष अठारह सौ पिचासी ईस्वी प्रसिद्ध है? तो देखिए भारतीय इतिहास में वर्ष अठारह सौ पिचासी ईस्वी जो है ये क्यों प्रसिद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के कारण। अठारह सौ पिचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई थी, जिसके लिए भारतीय इतिहास में अठारह सौ पिचासी जो है ये प्रसिद्ध है। अगला क्वेश्चन है, बंगाल का विभाजन हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बंगाल का जो विभाजन हुआ था वो कब हुआ था? वर्ष 1905 में हुआ था। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखेंगे, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन किस योजना के तहत हुआ था? तो देखिए भारत एवं पाकिस्तान विभाजन जो हुआ था ये किस योजना के तहत हुआ था? ये हुआ था आपके माउंटबेटन योजना के तहत। ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जिन लोगों ने सेशन शेयर अभी भी नहीं किया है जल्दी से आप सभी लोग मिलकर शेयर कर दीजिए। और आगे देखिए अगला क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश से अलास्का को पचासवां संघ राज्य बनाने के लिए खरीदा था? तो देखिए संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश को अलास्का को पचासवां संघ राज्य बनाने के लिए खरीदा था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रूस। रूस देश से अलास्का को पचासवां संघ राज्य बनाने के लिए खरीदा था संयुक्त राज्य अमेरिका ने। अगला क्वेश्चन है, बी आर अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था। तो देखिए भीमराव अंबेडकर जो है इनका संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था, कहाँ से? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका पश्चिम बंगाल से। ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है, पश्चिम बंगाल से इनका निर्वाचन हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? तो देखिए भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का जो विचार है वो किस देश के संविधान से लिया गया है? ये लिया गया है आपके पूर्व सोवियत संघ से। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भारतीय संविधान में नौवीं सूची परिवर्धित हुई। तो देखिए भारतीय संविधान में नौवीं सूची परिवर्धित हुई प्रथम संशोधन के द्वारा। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ होगा? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए यहाँ पे आपका राइट आंसर है अनुच्छेद एक। भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक में यह अंकित किया गया है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है। अगला क्वेश्चन है, संविधान के उल्लंघन के लिए राष्ट्रपति के विरुद्ध अभियोग कार्यवाही किसमें शुरू की जा सकती है? तो ये की जा सकती है आपकी किसमें? संसद के किसी भी सदन द्वारा। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया। तो देखिए पंचायती राज प्रथम प्रवर्तित किया गया कहाँ पर किया गया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राजस्थान में। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखें, पंचायती समिति के प्रशासन का प्रबंध एक सरकारी अधिकारी करता है जिसे कहते हैं, जिसको कहा जाता है, देखिए क्या कहा जाता है इसको?
खंड विकास पदाधिकारी। ऑप्शन सी बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन सबसे पहले किसने किया था? भारत में राष्ट्रीय आय का सबसे पहले जो आकलन है ये दादा भाई नौरोजी ने किया। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखें, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन थे? भारत में हरित क्रांति के जनक थे कौन? M S Swaminathan. Option A यहाँ पे आपका बिल्कुल राइट आंसर है। अभी तक आपको तीसरा सेट ये दे दिया गया है, तो आप सभी लोग इन सेट को, पुराने सेट नहीं देखे हैं तो आप Study with Aim पर विजिट करके देखें, काफ़ी यूनिक और इम्पोर्टेंट आपको क्वेश्चन मिलेंगे। हिंदी भी इन सेट में मेंशन की जा रही है ताकि आपकी हिंदी भी कवर होते चले, साथ ही साथ कुछ करंट के क्वेश्चन भी डाले गए हैं और आपके जीके जीएस और उत्तराखंड के क्वेश्चन रखे गए हैं, तो आप सभी लोग इसको ज़रूर फॉलो कीजिएगा। डेली सुबह 10 बजे Study with Aim के द्वारा आपको ये जो सेट है ये प्रोवाइड किया जा रहा है। अगला देखिए, राउरकेला इस्पात संयंत्र किसके सहयोग से स्थापित किया गया? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये आपका। तो देखिए, राउरकेला इस्पात संयंत्र ये किसके सहयोग से स्थापित किया गया? ये किया गया आपके जर्मनी के सहयोग से। ऑप्शन बी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखें, योजना पत्रिका का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो देखिए, योजना जो पत्रिका है इसका प्रकाशन होता है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन ए बिल्कुल राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, आप सभी को आज के 50 क्वेश्चन में से कितने आए ये आप कमेंट करके बताइएगा, कितना आपने स्कोर किया। जाकिर हुसैन कौन सा वाद्य यंत्र बजाते हैं? तो देखिए, जाकिर हुसैन ये बजाते हैं कौन सा वाद्य यंत्र? तबला बजाते हैं जाकिर हुसैन। तो ऑप्शन सी यहाँ पे आपका राइट आंसर है। अगला देखिए, दूरदर्शन द्वारा प्रायोजित प्रथम धारावाहिक था। दूरदर्शन द्वारा प्रायोजित प्रथम जो धारावाहिक था ये था आपका हम लोग। ऑप्शन डी यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भारतीय क्रिकेट के स्तंभ राहुल द्रविड़ का उपनाम क्या है? तो देखिए, भारतीय क्रिकेट के स्तंभ है राहुल द्रविड़ और इनका जो उपनाम है वो क्या है? दवाल। ऑप्शन ए यहाँ पे आपका राइट आंसर हो जाएगा। द वाल इनका उपनाम है। किसका? राहुल द्रविड़ का। ये ध्यान में आपको रखना है। तो ओके गाइज, आज के इस सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।